जहां पे आप लोग कहीं पे भी खुले में घूम सकों कुछ भी कर सकों जो भी आपका मन कर रहा है और आप लोग को आप लोग के लिए है क्योंकि आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं टॉप 10 हाई ग्राफिक्स ओपेंवर्ड गेम्स फोर पीसी सारे सारे गे पर गेम आता है वो है गोथम नाइट्स ये एक एक्शन पैक्ड ओपेंवर्ड गेम है जो वर्नर ब्रॉस इंट्रेक्टिव एंटेटेन्मेंट द्वारा डवलप किया गया है इस गेम में आपको गोथम सिटी में कुछ अलगी एनोखी कहानी मिलती है जब बैटमेन को पता इसे डिस गेम से अपने तरीके से एनिमीज और अबेन भी है लेकिन इसम एक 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 सारे और बैटल एक unique challenge होगा तो दोस्तों अगर आप एक DC फैन है या action packed open world गेम्स पसंद करते हैं तो Gotham Knights आपके लिए एक perfect choice हो सकता है इस गेम में आपको engaging story, stunning graphics और thrilling gameplay मिलता है तो इस गेम को आप लोग को एक बार try जरूरू मारना चाहिए बाख ही यहाँ पे जो मारा 9th नंबर पे गेम आता है वो है State of Decay 2 यह open world zombie survival गेम है जिसमें आप एक group के survivor की भूमिका निभाएंगे इस गेम में आपको अपने base को बनाना होगा, resources collect करना होगा और zombies और दूसरे threats से लड़ने के लिए तयार रहना होगा इस गेम में आपको अपने base को बनाने का उसर मिलता है जहां आप अपने survival को सुरक्षित करते हैं, आपको resources manage करना ही होती है और अपने base को improve करना होता है हर एक survivor अपना unique skill set और personality traits लेकर आता है, आपको इन characters को manage करना होगा, उनके skills को develop करना होगा और उने protect करना होगा गेम में आपको कई तरह के zombies से लड़ना होगा जो दिन और रात दोनों में active रहते हैं, इन zombies से बचने के लिए आपको stealth और combat skills का सहारा लेना होगा State of Decay 2 को एक दोस्त के साथ cooperative mode में भी खेडा जा सकता है, आप और आपका दोस्त एक दूसरे की मदद करके अपनी survival chances को बढ़ा सकते हैं गेम की graphics और sound design आपको post-apocalyptic दुनिया में ले जाएंगे और आपके gaming experience को enhance करेंगे Overwatch State of Decay 2 की मर्चिव और challenging zombie survival game है, जहां आपको अपने base और survivors की सुरक्षा का ध्यान रखना होगा तो दोस्तों अगर आप survival games और zombie apocalypse scenarios के शौकीन है, तो ये game आपके लिए एक exciting choice हो सकता है तो इस game को आप लोगो एक बड़ राई जरू मारना चाहिए, बाकिया आपे जो मारा 8th number पे game आता है वो है Outward ये एक open world RPG game है जिसमें आप एक adventurer की भूमिका में होंगे इस game में आपको अपनी जिंदगी बचाने के लिए कई challenges और quest का सामना करना होगा इस game में survival mechanics का महत्पूर हिस्सा है आपको भूंग, प्यास, थंड और बीमारियों से ररते हुए अपनी जिंदगी को बचाना होगा आपको resources कलेक करना होगा और crafting भी करना होगा गेम में आप एक vast open world में घूम सकते हैं जिसमें आपको diverse land, escapes, dungeons और towns मिलेंगे आप अपने quest के लिए दुनिया को explore करेंगे Outward में भी आप लोग को cooperative multiplayer mode देखने को मिलता है जहां आप और आपका दोस्त एक दूसरे की मदद करके challenges को overcome कर सकते हैं गेम में आपको melee combat और magic का option भी मिलता है आप अपने character को customize करके अपने play style को define कर सकते हैं Outward का atmosphere immersive है और game की graphics भी दुनिया को real और captivating बनाते हैं overall Outward एक challenging survival RPG गेम है जिसमें आपको अपने survival instincts और decision making skills का इस्तमाल करके अपनी जिंदगी बचानी होगी तो दोस्तों अगर आप openward RPGs और survival games के शौकीन है तो Outward आपके लिए एक interesting choice हो सकता है तो इस game को आप लोग को एक बढ़ ट्राइस जरूर मारना चाहिए बाकियां पर जो मारा 7th number पर game आता है वो है Forza Horizon 4 ये एक openward racing game है जिसमें आप एक virtual version of Great Britain में racing कर सकते हैं इस game में आपको कही तरह के karts और racing challenges मिलते हैं गेम में आप एक vast openward में घूम सकते हैं जिसमें आपको beautiful countryside, historic towns और picturesque landscape देखने को मिलेंगे आप अपने मन पसंद जगाओं को explore कर सकते हैं इस game में एक unique feature है dynamic seasons का आप game के course of time के साथ different seasons में race कर सकते हैं जिससे game का experience हमेशा fresh और अलग रहता है Forza Horizon 4 में आपको एक wide range of cars मिलेंगे including sports car, off-road wackers और classics आप अपने collection को customize कर सकते हैं और अपने dream car के साथ racing कर सकते हैं गेम में आपको कई तरह के racing challenges और events मिलेंगे जिनमें आप अपने racing skills को test कर सकते हैं और आप online multiplayer mode में भी दूसरे players के साथ race कर सकते हैं इस game की graphics और sound design की बात करें तो ये आपको एक realistic racing experience प्रवाइड करता है visuals और sound effects का level भी काफ़े impressive है overall for the horizon 4 एक must play game है racing ये man to CS के लिए इसका visually appealing open world dynamic seasons और wide range of cars आपको एक immersive और entertaining racing experience देंगे तो इस game को आप लोग को एक बार try ज़रूर मारना चाहिए बाकियां पे जमारा 6th number पे game आता है वो है content और mysterious दुनिया में लड़ते हैं जहां आपको समस्याओं का सामना करना होगा game में आप एक vast open world में घूम सकते हैं जिसमें आपको abandoned towns, forest और lakes explore करने का मौका मिलेगा इस दुनिया में आपको clues और mysteries मिल सकते हैं game के enemies machines हैं जो समय स्वेडन में शान थे लेकिन आप violent और deadly हो गए हैं आपको इन machine से लड़ना होगा जिनका size और टाकत बढ़ती जाती है गेम की कहानी और mysteries आपको exploration के दौरान मिलते हैं आपको अपने skills का इस्तमाल करके समस्याओं का समाधान निकालना होगा इस game की ग्राफिक्स और atmospheric sound design आपको इस post-apocliptic दुनिया में ले जाएंगे और आपको immersive gaming experience प्रॉइड करेंगे overalls generation zero एक engaging or challenging game है जिसमें आपको अपने survival और combat skills का इस्तमाल करके post-apocliptic दुनिया में कुछ mysteries solve करने होंगे तो दोस्तों अगर आप और आपके कोपरेटिव gameplay के शौकीन है तो ये game आपके एक अच्छी choice हो सकती है तो इस game को आप लोग पे गवा try जरूर मारना चाहिए बाकिया पे जो मारा 5th नंबर पे गेम आता है वो है Dying Light 2 ये एक open word action RPG गेम है जिसमें आप एक character के रूप में जिंदगी और मौद के बीच में फैसलों का सामना करेंगे गेम का सेटिंग एक डिस्टोपियन दुनिया में है जहां आपको रात को जिंदा रहने के लिए खतरनाक zombies और दिन में hostile faction से बचना होगा इस game में आपको वास्ट ओपेन वर्ड में घूमने का मौका मिलेगा आप पारकर skills का इस्तमाल करके buildings के उपर दोड़ सकते हैं और अपनी survival skills को test कर सकते हैं Dying Light 2 में आपको कई तरह के zombies से लड़ना होगा ये zombies रात और दिन दोनों में active रहते हैं और आपको उनसे बच कर missions को complete करना होगा गेम की कहानी आपके लिए important decisions और consequences के साथ आती है आपके फैसले गेम की कहानी को प्रभावित करते हैं और multiple endings हैं जो आपके decisions पर depend करती हैं आपको अपने survival के लिए कई तरह के weapons और tools मिलेंगे जो आप customize कर सकते हैं crafting और weapons modification भी हैं इस game में जो कि एक important हिस्सा है इस game की high quality graphics और immersive sound design आपको इस post-apocalyptic दुनिया में ले जाएंगे और आपके gaming experience को enhance करेंगे overall dying light 2 एक intense और engaging game है जहां आपको अपने survival index को test करना होगा तो दोस्तों अगर आप action, adventure और horror games के शौकीन है तो dying light 2 आपके लिए एक must play game है तो इस game को आप लोग को एक बार try ज़रू मारना चाहिए बाकि याँ पे जो मारा force नंबर पे game आता है वो है GTA Trilogy The Definitive Edition ये एक बहुत ही कमाल का game है इस game में तीन खाज GTA games शामिल किये गए है GTA 3, GTA YCT और GTA San Andreas इस game को remastered किया गया है और उन्हें modern gaming platform के लिए अवलेबल किया गया है इस trilogy में आप वापस ले जाए जाएंगे 2000 के दुनिया में जहां gangsters, crime और open world exploration का एक अलगी चाम था ये remastered edition improved graphics और textures के साथ आता है जो इन classic games के visuals को modern standard पर ले जाता है gameplay में भी कई improvements है जैसे की enhanced control, camera angles और user interface आपको और सुवीदा और control मिलेंगे खेलते समय इस trilogy में आपको iconic character जैसे Tommy Varsity, CG और Cloud का दुबारा साथ देखने को मिलेगा overall GTA trilogy the definitive edition एक nostalgia trip है जो आपको GTA के golden era में ले जाता है लेकिन modern gaming elements के साथ ये एक must play game है अगर आप GTA के fan है या फिर इन classic को नए तरीके से experience करना चाहते हैं तो इस game को आप लोग को definitely try करना चाहिए बाकिया आपे हम लोग बढ़ते हैं अपने list में आगी की तरफ इस game की खास बात है उसके जादूई दुनिया का और इसके पास एक जादूई कंगन कफ भी होता है उसकी कहानी उसके नए दुनिया में होने वाले रास को सुलजाने और अपने घर वापत जाने की कोशिफ पर बेज़ड है इस game की खास बात है उसके जादूई दुनिया का रोचक और खूपतूरत नजारा जहां आप फ्रे के साथ जादूई शक्तियां इस्तमाल करके दुनिया को एक्स्ट्रोर करेंगे फ्रे अपनी कहानी में जादूई दुनिया के अलग अलग हिस्सों के एक्स्ट्रोर करेंगे तो इस game को आप लोग को एक बड़ राइज जरूर मारना चाहिए बांकियां पर जो मारा second number पर गेम आता है वो है Avatar Frontiers of Pandora ये एक open word action adventure game है जो James Cameron के blockbuster film Avatar के word को explore करने का मौका देता है आप एक नवी Pandora के प्रत्रतिक जीवनों में से एक की भूमिका में होंगे इस game में आपको Pandora के जंगलों, परवतों और नदियों में घूमने का मौका मिलेगा यहां की natural beauty को देकर आप लोग हैरान हो जाएंगे आप नवी की संस्कृति को समझने का अफसर पाएंगे उनकी भाशा रित हुएं और उनका जीवन आपको गेम के माध्यम से जानने को मिलेगा आपको Pandora के कई तरह के challenges और adventures का सामना करना होगा आप एक प्राकृतिक समस्या से लेकर वेक्तियों से और RDA Corporation से लड़ने का मौका पाएंगे अवतार Frontiers of Pandora के graphics और sound design की बात करें तो ये Pandora के natural beauty को बहुत की अची तरीके से दिखाएंगे ये एक visually stunning game है इस game का उदेश है आपको अवतार film के word में ले जाना और आपको एक immersive और exciting gaming experience प्रोवाइड करना तो दोस्तों अगर आप अवतार के शौकीन है या फिर नए word को explore करने के लिए तयार है तो अवतार Frontiers of Pandora आपके लिए एक must try game है तो इस game को आप लोग को एक बाट राई जरूर मारना चाहिए बाक ही याँ पर जोमारा first number पे game आता है वो है Days Gone ये एक action packed open word game है जिसमें आप Dick Consent Zone की भूमिका में होंगे जो कि एक बाई कर और bounty enter है ये की शुरूरात में आपको अपने भाई बूजर के साथ एक जहरी ले आउट ब्रेक से बचने की कोशिश करनी है गेम में आप एक वास्ट open word में घूम सकते हैं जिसमें आपको हजार खत्रों का सामना करना होगा इस दुनिया में आपको motorbike से सफर करना होगा resources collect करना होगा और survival skills यूज़ करना होगा इस गेम में आपको फ्रेकर्स के नेम से जाने वाले zombies से लड़ना होगा ये खतरनाक creatures हैं जो कि रात में बहुत ही जदा खतरनाक हो जाते हैं आपको इनसे ब करके आप अपनी fighting skills को enhance कर सकते हैं इस गेम की stunning graphics और immersive sun design आपको इस post-apocalyptic दुनिया में खोने में मददगार साबित होंगे overall days gone एक gripping और challenging गेम है जो आपको एक जहरीली दुनिया में ले जाएगा जहां आपको अपनी अकल और survival skills का इस्तमाल करके बचना होगा तो दोस्तों अ आप लोग को कैसे लगी मेरे को कॉमेंट पर जरू nossa चाहिए और आप लोग नहीं कौन कौन से ग Acho और कorg kे यह कौन से वाले सब कौन में बाखरके हैं अब लोग को नेक्स वीडियो के मेरे को कौमेंट करके जरू mat झाल मैं जले झाल